Hello moms and children, Preeti is back again. जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था introduction of exercise of practical life, जिसको फोर ग्रुप्स में बांटा गया है, राइट? पहला क्या था? Care of the person, and second था movement, and third care of the environment, and fourth development of social reaction. तो उसमें से आज हम देखेंगे मूवमेंट, राइट? ये मैं हटा देती हूँ। हम आज देखेंगे movement means control of movement. अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं? Benefits of movement, this type of activities improves control of movement, eye hand coordination, fine motor skill and concentration also, right? अगर हम ये बच्चों को करवाते हैं कंट्रोल ऑफ मूवमेंट, तो इससे बच्चे का क्या इंप्रूव होगा? पहली बात तो इसका आई हैंड कोऑर्डिनेशन मजबूत होगा। जैसे आई हैंड कोऑर्डिनेशन मतलब वो एक तो अपनी उंगलियों से कुछ वर्क करेगा या गेम्स खेलेगा, उसके साथ साथ आई भी उसके यूज होंगे। एंड फाइन मोटर स्किल्स, अब आप पूछेंगे ये क्या है, तो फाइन मोटर स्किल्स में क्या होता है, उसमें बच्चों का मीन्स, uh, फिंगर्स यूज होता है एंड आईज भी यूज होता है। वो एक जगह पर बैठ कर ये वर्क करते हैं, राइट? तो इसे हम बोलते हैं फाइन मोटर स्किल। मैं इस पे अलग वीडियो बनाऊंगी fine motor skill and gross motor skill पे, राइट? तो अभी हम आगे बढ़ते हैं और इसके हम एग्जाम्पल देख लेते हैं मूवमेंट के, मीन्स कौन से कंट्रोल ऑफ मूवमेंट के एग्जाम्पल्स। तो नेम ऑफ द एक्टिविटीज, क्या हम इसमें कर सकते हैं और बच्चों को सिखा सकते हैं घर पे, मॉम्स भी सिखा सकती है। जैसे इसमें हम पॉरिंग सिखा सकते हैं, स्क्वीजिंग सिखा सकते हैं बच्चों को, ट्विस्टिंग भी सिखा सकते हैं। एंड, uh, आई होप आपको क्लियर दिख रहा होगा। इसमें सॉर्टिंग भी हम सिखा सकते हैं बच्चों को। मैं आपको कुछ, अ, वीडियोस दिखाऊंगी, मेरी डॉटर करेगी और फिर मैं आपको बताऊंगी किस तरह से करना है। एंड इसमें आर्ट एक्टिविटी भी बच्चे करेंगे, तो इससे भी क्या होता है, कंट्रोल ऑफ मूवमेंट अच्छा होता है बच्चों का, ठीक है ना। तो अभी हम ये सब सारे जो एक्टिविटीज हैं इसमें मैं आपको आज, आज क्या दिखाऊंगी, solid pouring activity with spooning, ठीक है। और फिर मैं दिखाऊंगी लिक्विड पोरिंग। तो चलिए हम देखते हैं ये है क्या। जैसे यहाँ पे घर पे आप एक ट्रे ले लीजिए, राइट? देखिए ये ट्रे जैसा है, मैं आपको दिखाती हूँ। सी, इस तरह से हम ट्रे ले लेंगे एंड, uh, दो बॉल रख लेंगे। इस तरह से दो बॉल हमने रख लिया। अब हमें बच्चों को सिखाना है कि विद स्पून इसको किस तरह से हम नेक्स्ट बॉल में डालेंगे, ट्रांसफर करेंगे, राइट? तो ये मेरी डॉटर करके बताएगी आपको। ओके, आ जाओ।
इस तरह से आपको बच्चे को घर पे सिखाना है। This is solid pouring activity with spoon okay इससे गिरना बिल्कुल नहीं है, बच्चे को बताना है, गिराना नहीं है। इससे क्या हो रहा है? इससे बेनिफिट क्या मिल रहा है बच्चों को? इससे पहले तो आई हैंड कोऑर्डिनेशन इसका स्ट्रांग हो रहा है राइट उसके बाद फाइन मोटर स्किल्स भी इसका डेवलप हो रहा है एंड कॉन्सेंट्रेशन पावर बढ़ रहा है इससे। और सबसे अच्छी बात कि बच्चा एक जगह बैठा है। मान लीजिए किसी के बच्चे बहुत चंचल होते हैं, वो बैठता ही नहीं है। तो मेरी भी है छोटी डॉटर, वो जल्दी बैठती ही नहीं है एक जगह। तो मैं इसे हमेशा करवाती हूँ। ये एक तरह से एक ही गेम्स नहीं, आप बहुत सारे गेम्स करवा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने बच्चे को करवाइए। तो देखिए, ये हो गया फिनिश। अगर बच्चा अगर ऐसा करे कि एक बार में ही इस तरह से डाल दे तो उसे बताना है, नहीं बेटा धीरे धीरे आप करो, राइट? क्योंकि बहुत बच्चे होते हैं इस तरह से करते हैं। तो इस तरह से अभी हमने क्या देखा? Solid pouring activity with spoon, right? अब हम दूसरी एक्टिविटी देखेंगे। क्या देखेंगे अब हम? अब हम देखेंगे दूसरी एक्टिविटी, हम लिक्विड पोरिंग एक्टिविटी देखेंगे, राइट? ये है एक जग मैंने लिया है एंड ये है मैंने ग्लास लिया है, राइट? जैसे आप घर पे बच्चे को बता सकते हो कि जग से आप पानी डालो ग्लास में तो बच्चा खुद से करेगा। एंड देखिए, हमें इस तरह से जग को पकड़ना है एंड ये भी दिखाना है। देखिए यहाँ पे मैंने ग्लास पे मार्क किया है, we have to fill up to the mark, right? यहाँ पे देखिए हमने मार्क किया है, तो आप ऐसा मार्क कर दे और बच्चे को बोले यहाँ तक आप पानी भरो, राइट? और इस तरह से हम ये लेफ्ट हैंड से इस तरह से पकड़ेंगे एंड राइट हैंड से इस तरह से। I hope clear दिख रहा होगा। देखिए इस तरह से हमें पकड़ना है और इस तरह से ये हैंडल इस तरह से और इस तरह से पानी डालना है। इस तरह से आपको बच्चे को सिखाना है। आप देखिए बच्चे, आप टेन डेज ऐसा करिए, देखिए बच्चे सीख जाएंगे। मैंने क्या कहा था, we have to fill up to the mark, तो मार्क आ गया। फिर हम इसको इस तरह से रख देंगे, राइट? ये इसी दिशा में होना चाहिए जहां हमारा लेफ्ट हैंड है और एक हैंड इस तरफ होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, सी इस तरफ होना चाहिए, राइट? अब हम मान लीजिए फिर से हमें सिखाना है तो हम क्या करेंगे, ये ग्लास से फिर से हम जग में डाल दिए, राइट? इस तरह से हमें बच्चे को सिखाना है। अब मेरी डॉटर करके बताएगी।
इस तरह से आप भी अपने बच्चों को घर पे सिखा सकते हैं। करो। वेरी गुड नीचे रखो। वेरी गुड अगर मान लीजिए बच्चा से पानी गिर जाता है तो आप एक स्पॉन्ज या वाइपर रखिए राइट मैंने अभी नहीं रखा है। और स्पॉन्ज और वाइपर रखिए और उससे वाइप करना भी आप बच्चों को सिखाएँ, ताकि डर्टी हो जाए तो आप खुद ना करें, बच्चों को सिखाएँ। यस this is ये कौन सा एक्टिविटी किया हमने? Liquid pouring activity right और मान लीजिए मेरे पास कोई वाइपर तो है नहीं तो मैं ये वाइपर यूज़ कर रही हूँ। मान लीजिए पानी गिर गया तो हम क्या करेंगे, इस तरह से वाइप कर देंगे राइट इस तरह से वाइप भी करना बच्चों को सिखाना है। तो मैं इस तरह से वाइप कर दिए। अब ये हम क्या आज हमने किया, एक सॉलिड pouring activity. अब यहाँ पर हमारा वीडियो फिनिश होता है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना और हाँ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपने अपने बच्चों को कौन सी एक्टिविटी करवाई right thank you thanks for watching my video.